तो सौगत है सभी SSB Aspirant का इस वीडियो में आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि भारत में कितने सर्विस सेलेक्शन बोर्ड है और वो कहां कहां सेचिवेटेड है SSB अनि सर्विस सेलेक्शन बोर्ड अगर कोई कैंडिडेट इनन आम फोर्सेज में ऑफिशर बनना चाहता है तो उसे SSB इंटर्व्यू के प्रोसर से गुजरना होता है और इसके लिए उसे अलग-अलग SSB सेंटर जो भारत के कई सेहरों में सिच्वेटेड है वहाँ पर अपियर होना होता है इन SSB सेंटर्स पर डियाडियो द्वरा बनाया गया 5-day SSB जो प्रोसेज है उसके थ्रून को गुजरना होता है और फाइनली तब जाकर कि वो फाइनली SSB में सफल होते हैं आपके अंदर के इनटर फॉर्समें ओफिसल यै क्वालिटीS की जो भूबी है वह है की नहीं है क्योंकि अगर आप इनटर जोइन करने के लिए जा रहे है तो बहुत अहिम हो जाता है कि आपके अंदर व vontब एको इसें बी के फाइडिय में आकार देखी जाती है अगर कोई candidate Air Force के लिए जोईन करना चाहता है तो उसे FSB में SSB इंटर्वी के लिए अपियर होना पड़ता है ठीकी सी तरह इंडियन नेवी के जो एक्सपरेंट होते हैं उन्हें NSB यानि Naval Selection Board में अपियर होना होता है तो आई आज जानते हैं कि इंडियन आमी नेवी और इयर फोर्स के सभी SSB सेंटर के बारे में और 이 SSB सेंटर कहां कहां है तो सबसे पहले हम लोग Army के जितने हमारे सेलेक्षण सेंटर हैं हम उनके वीच्छे में बात करते हैं तो चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे हम SCE Alhaba that means आपका सेलेक्षिन सेंटर इस्ट अलहाबाद जो मुझे लगता है कि पुरे इंडिया का सबसे बड़ा सेलेक्षिन सेंटर है जो की उत्तर प्रदेश के अलहाबाद सहर में सिच्वेटेड है और यह सेंटर इस में आता है जो सेंटर जो की आर्मी से जुडा हुआ है SCC सेछेट Спेल्टेश्न सेंटर मतलब भोपाल की वाग्तंटीश रूआ 21 SSB और 22 SSB अब बारी है SCS Bangalore that means Selection Center हमारा South that means Bangalore SSB Center की जब बात करते हैं तो वहाँ पर दो Board में वजूद हैं जिसमें 17 SSB आपका आता है और 24 SSB आता है अब finally हम बात करेंगे SCN that means Selection Center North Kapur Tala की इस Centers पे भी दो ही Board है 31 SSB है और 32 SSB है ये तो बेसिकली रहीं आपकी इन आमी से जुड़े हुए सर्विस सेलेक्शन बोर्ड उनमें कितने SSB बोर्ड हैं अब बेसिकली हम लोग बात करेंगे सर्विस सेलेक्शन बोर्ड के विशह में इनने Air Force के कुल पांच SSB बोर्ड मेवजूद है जिने हम AFSB कहते हैं that means Air Force सेलेक्शन बोर्ड के नामजी हम जानते हैं सबसे पहला आपका आता है AFSB देहरादून जो कि उत्राखंड में सिच्वीटे हैं सेकंड आपका आता है AFSB मैसूर जो कि करनाटका में हैं थर्ड आपका आता है AFSB जो है गांधी नगर डैट में सेलेक्शन सेंटर हैं जो कि Air Force से जुड़े हुए हैं तो यह बेसिकली सेलेक्शन सेंटर थे जो मैंने आपको क्रमसा बतानी की कोसिस की इसी कड़ी में जब हम 33 जो हमारा सेलेक्शन बोर्ड है वो हमारा जो सर्विस सेलेक्शन जो है सेंटर भोपाल है उसके अंतर गताता है वही नस्बी हम विसाखा पत्नम की बात करेंगे और नस्बी कोलकाता की भी बात करेंगे तो यह थी इंडियन आमी और इंडियन नेवी और इंडियन एरफोर आर्मी है नेभी है यह फोर्स है अबिसली क्रमसा इन ही सेलेक्शन बोर्स में आपको जाने का उसर मिलेगा अब इसके साथ साथ बिल्कुल मैं यह कहना चाहता हूं कि फॉच की जो सफलता है और आप आप आर्मी जाए नेभी जाए फोर्स जाए मुझे लगता है कि आपकी सब्जेट का टेस्ट नहीं एक परस्टनालिटी का टेस्ट होता है इसलिए कहा जाता है कि दूरिंग हॉल सेलेक्शन प्रोसेस अपके लेंदर उन और वैल Qs को देखा जाता है और मैं हमेंसा से मानता हूं कि हर प्रस्टनालिटी अपने आप में यूनिक है और या graduate label पर आप cds के थूँ हो एक तुरू हो या फिर डिरेक्ट जितनी हमारी सस्वी है वो एससी टेक हो टीजी सी हो या फिर ने भी एससी टेक हो एंसी सी इस पर सलो जाएंग इंट्री हो आप किसी इंट्री इस पिसल से एसस्वी के लिए जा रहे हैं आप फॉच की इंट्र सब्सक्राइब करता है हम कोई मास्ट्रेनिंग प्रोग्राम पर नहीं जाते हैं वन टुवन हर केंडिडेट की इंडिविजल परसनेलिटी को हम अनलाइज करते हैं जहां डूरिंग स्क्रेंग राउंड आपकी वाई एर ग्रेट्स क्या हैं पीपीडीटी के दौरान आपक आपको फीडबैक मिलता है कि आप कहां कमी कर रहे हैं आपको क्या बहतर करना है परियाप समय जितने देर सेलेक्शन बोर्ड में चलता है उससे ज्यादा हम समय यहां पर देते हैं और दो-तीन बार आपको यह मौक करते हैं जिससे आप प्रॉपर पॉन्फिडेंट हो पाए एक वर्ड में मैं बोलूँ तो मिजर कल सी आपको इनडीविजली अनलाइस करता है आपकी प्रसनलिटी ट्रेट्स को आपको रियलाइस करता है कि कहां कमी है क्या आपको भैटर करना है और कैसे रिलाक्स होकर के स्थिस्ट सेच्वेशन में अना आ जाते हुए खुद को एस को प्रपर अन्भव है आपको रियल ट्रेनिंग देने का तो वाके में जितने भी देश के सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप मेज़र तल सी क्लास इसको चुन सकते हैं ऑनलाइन भी ऑप्शन है जिसके लिए और एमकेसी के साथ एससवी और आफ्लाइन क्लास्ट्रूम प्रोग्राम के साथ जुड़ करके अपनी सच प्रसत सर्विस सेलेक्शन बोर्ड में सफलता सुनिशित कर सकते हैं देख फिर से आपको बहुत बहुत सब्सक्राइब थैंकियो श्रमच विश्यो गुड़ लग जय जय भारत